हेलो और नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माई चानल, स्वागत है, आप सबका हमारे चैनल क्रिटिकल एनलिटिकल शिव पर, आप सबका प्यार और सपोर्ट मिल रहा है, इसके लिए आप सबका धन्यवाद, आप सबसे निवेधन है, रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर करें, तो क्या आप इसमें हमारे साथ जुरेगे और चैनल को सब्सक्राइब करेगे, पेश है क्रिटिकल एनलिटिकल रिवीज द लाइफ यू वांटेड, ये फिल्म अभी नेट्फलिक्स, OTT पर प्रसारित हो रही है, यह एक इटालियन, रोमांस, क्राइम, थ्रि जिंदगी की रही है, लिंघ परिवर्तन करवाने के बाद उसे बच्चे पालने और मां वनने में इंटरेस्ट नहीं है, हाला कि इसका एक प्रेमी सर्जियो है, जिसके साथ में कुछ समय से रह रही है, ग्लोरिया की जीवन में परिवर्तन तबाता है, जब एक महिला मरीना उसकी जिंदगी में 15 साल बाद वापस आती है और बताती है कि जब ग्लोरिया लिंग परिवर्तन से पहले एक लड़का था तब दोनों प्यार करते थे और उसके नतीजे में इसका एक 15 साल का लड़का अंड्रिया है मरीना के तीन बच्चे हैं और तीनों के पिता अलग-अलग पुरुष है मरीना को एक गंभीर ब्राइन कैंसर ट्यूमर बीमारी है जिसके चलते उसकी मौत हो जाएगी तो वो नहीं चाहती कि उसके बच्चे अनात हो जाए इसलिए वो बच्चों को उनके असली पिता से मिलवाने निकली है बात करें हमारे एक्स्पीरियंस की तो यह एक फर्स्ट वर्ल्ड विक्सित दुनिया की कहानी है जिसमें की लिंग परिवर्तन, ट्रांसचेंडर लाइफ, बिना शादी के बच्चों को पालना, अलग-अलग प्रेमियों से सेक्स और बच्चे होना जैसे विशेयों पर बात किया गया है कहानी का प्लोट और जो कहानी में एलिमेंट है, वह बहुत इंट्रस्टिंग है कहानी में जो परिवर्तन, ट्विस्ट और टन आते हैं, वो इसे देखने लायक बनाते हैं कहानी में बहुत सारे emotional sequence और revenge है, जो एक व्यक्ति के life decisions को challenge भी करते हैं और आने वाले भाविशे के बारे में उचित सवाल और ग्रिश्टि कोन बताते हैं निर्देशक ने ठीक ठाक कहानी बनाई है, छेर एपिसोड की यह सीरीज है, तो कुछ बहुत ज्यादा लंबा भी नहीं लगता है कहानी में बहुत सारे element और वर्तमान समय के social setup पर सवाल किये गए हैं सीरीज के निर्माता, निर्देशक ने एक नया, unique perspective, दर्शकों के सामने रखा है, जिस पर बात करना साहसी है यह एक प्रेम कहानी भी है, revenge story भी है, life lesson भी है, crime drama की है, उसके हिसाब से किसी एक box में describe करना संभव नहीं है Overall सीरीज आपका ठीक ठाक मनोरंजन करने में सफल रहती है सीरीज का जो production, work और cinematography है वो दिलचस्प है, देखने लायक है इटली के शहर को परदे पर ठीक तरीके से दिखाया है, acting और performance भी सभी कलाकारों की ठीक नजर आए है Overall यह सीरीज आपको ठीक ठाक viewing experience प्रदान करती है, सीरीज को एक बार देखने के लिए जरूर हम recommend करेंगे हमारा यह video review कैसा लगा, comment करके बताएं, आपने यह सीरीज को देखा हूँ तो आपको कैसे लगा, आपके opinion नीचे comment में लिखें, हमारे channel को subscribe भी करें दोस्तों, अभी का हमारा target है, एक लाग सब्सक्राइबर्स जोडने का, और चैनल को verify करने का जिससे हम और अधिक मनोरंजक विडियो आप तक पहुचा सके, तो क्या आप इसमें हमारे साथ जुरेगे और चैनल को subscribe करेगे मिलते हैं अगले विडियो में, शुक्रिया, ठैंक यू, धन्यवाद हमारे विडियो को like और share करे, हमारे चैनल को subscribe करे, हमारे अन्य विडियो भी देखे, चैनल से जुडने के लिए धन्यवाद दोस्तों, एक सरूरी message संदेश सिग्रेट और शराब की नशे सी दूर रही अपने परिवार और दोस्तों को भी सिग्रेट शराब की नशे सी दूर करे और भारत को नशा मुक तुनाई, ये हिंद